हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को देयर के यूज वाले sentences has have had के यूज से और has have had के यूज वाले sentences मैं देयर से बनाना सिखाऊंगा। तो और इसके अलावा मैं आप लोगों को वीडियो के लास्ट में एक ऐसी जानकारी दूंगा जो आपको डेफिनेटली नहीं मालूम होगी और उसका मैं आंसर भी बताऊंगा। तो गाइस सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आखिर ये वाले सेंटेंस किस यूज के हैं। तो ये वाले जो दोनों सेंटेंस आपको दिखाई दे रहे हैं ये देयर के यूज के हैं। इससे पहले मैं आप लोगों के लिए देयर का यूज और has have had के यूज के वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो पहले उनको देखिए, तब आपको देयर का यूज़ समझ में आएगा और has have had का यूज़ समझ में आएगा। अगर आपको देयर के यूज वाले सेंटेंस और has have had के यूज वाले सेंटेंस आते हैं तब तो बहुत ही बढ़िया है। अच्छा, अभी हम लोग देखते हैं इनको कैसे बनाएंगे। तो अभी आप देखो यहाँ पे ये देयर का यूज वाला सेंटेंस है और ये वाला जो सेंटेंस मैंने लिखा है ये has have had का है। अब दोनों को पढ़िए, मेरे फ़ोन में रिचार्ज है, और दूसरा इसी बात को हम दूसरे तरीके से करें, मैं अपने फ़ोन में रिचार्ज रखता हूँ। अच्छा, ये वाला सेंटेंस देखो, राम की जेब में सौ रुपये हैं, और इसी तरीके से दूसरा सेंटेंस हम बोल सकते हैं, राम अपनी जेब में सौ रुपये रखता है। क्या बात एक ही नहीं है? मतलब कह दो तरीके से रहे हैं लेकिन बात एक ही है या नहीं है? बिल्कुल बात एक ही है। ऐसे इसी तरीके से मैं कह सकता हूँ, मेरे परिवार में पाँच सदस्य हैं, मैं अपने परिवार में पाँच सदस्य रखता हूँ। बात एक ही है, बस दो तरीके से कह रहे हैं। तो गाइस अब चाहे has have had से बना लो और चाहे देयर से बना लो। चलो इस पहले वाले सेंटेंस को हम लोग देयर से बना लेते हैं। तो देखो मैंने, चाहे आप ऊपर वाली की english मान लो इसको या नीचे वाली की मान लो, लेकिन बात एक ही है। तो देयर का यूज हम लोग, देयर के यूज से हमने has have had वाला सेंटेंस बनाया। अभी हम लोग दूसरा भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे वाला जो सेंटेंस है सेकंड नंबर का, इसको भी हमने देयर से ही बना दिया है। अब अगर आप लोग चाहते हैं तो इन दोनों sentences को has have had से भी बना सकते हैं। आप देख लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने दो सेंटेंस बनाए और दो दो तरीक़ों से बनाए। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। चलो अगर अभी आपको समझ में नहीं आया, मैं अगले दो सेंटेंस और बना के आपको दिखाता हूँ। अब आप इन दोनों लिखे हुए sentences को देखिए और इनकी दूसरी वाली जो हिंदी होगी वो क्या होगी उसको आप अपने मन में सोचिए। तो यहाँ पे पहला सेंटेंस लिखा हुआ है, मेरे परिवार में पाँच सदस्य हैं। अब इसको दूसरे तरीके से कैसे बनाओगे, मैं अपने परिवार में पाँच सदस्य रखता हूँ। ओके, दूसरा वाला सेंटेंस देखो आप लोग, मैं कोचिंग में 120 स्टूडेंट रखता हूँ, और यहीं पे ये दूसरा वाला हो जाएगा, मेरी कोचिंग में 120 स्टूडेंट्स हैं। तो गाइस इनको देखो बात एक ही है, इनको बना लीजिए आप, चाहे देयर से बना लो चाहे has have had से बना लो। तो सबसे पहले मैं ऊपर वाले सेंटेंस को देयर से ही बना देता हूँ। तो there are five members in my family. Okay, अब नीचे वाले सेंटेंस को मैं बनाऊंगा has have had से। तो यहाँ पे मैंने बनाया I have twenty students in my coaching. अब इन्हीं सेंटेंस को आप ऊपर वाले को has have had से और नीचे वाले को देयर से बना दो। ये देखो I have five members in my family, और इसको दूसरे तरीके से बना लो, there are one hundred twenty students in my coaching. Guys आप लोगों ने इस तरीके से टाइम तो लिखा हुआ ज़रूरी देखा होगा, five o'clock, six o'clock, nine o'clock, ten o'clock.
लेकिन अब क्वेश्चन यहाँ पे ये है गाइस, क्या आप लोगों को ओ क्लॉक का फुल फॉर्म मालूम है? तो गाइस यहाँ पे अगर आपको मालूम है तो कमेंट कर दीजिए अभी, और अगर आपको नहीं मालूम है तो गाइस मैं बता देता हूँ कि ओ क्लॉक का फुल फॉर्म क्या होता है। तो ओ क्लॉक का फुल फॉर्म होता है ऑफ द क्लॉक. और मैं उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।